चिन्वाडा जिला की चौरे जन्पत पंचार्थ के अंतरगत आने वाली ग्राम पंचार्थ रामकड की गौशाला में गौमाताय परिशान हो रही है लेकिन जाबदार अधिकारी इस पर ध्यान नीते रहे मिडिया को जानकारी में जन्प्रतिनती उपसरपंच मिश्रिलाल दिक्राम ने बताया है के रामकड की गौशाला कीचड से सरी होई है यहाँ पर गायों को खड़े होने और बैटने की भारिश समस्या है चारो और कीचड फेलावा है और गौशाला के सामने वाला भाग की अंदर जाता है आगे उपसरपंच मिश्रिलाल दिक्राम ने कहा है कि गौशाला में ना रामकड पंचायत के सचिव सरपंच रोजगार सहाइक ध्यान देते हैं ना समो ध्यान देता है और ना ही जन्पत पंचायत ध्यान देती है यदि समय समय पर गौवमाताओं की क्या है और गौशाला का जवाबदार अधिकारी कभी दिरिशंग करने तक नहीं आते हैं मेरा काम है साप सफाई करना गोवर कुर्वा फिकना चाम को चारह भुषा डालता हूं जो एक शोते बश्यरी रहते हैं उनको भी पानी प्याना भुषा डालना और ये पंजोग आ हैं लंगडी पंगडी हैं तो जो जोड़ग आता है वह पंढ़दान ग्यान आते हैं तो आज पार सब चारा लगए है साथ सखाई इना जाए दवाई में सच आते हैं यहां से लगा कर उट तक पिछले की चल है सामको आता हूं मैं खाना खागा तो फिस ले नहां कोई समय कोई दखतर बढ़ लेती हैं कि आले कि फूर्च दया करें जाते हैं और हम आथरे वेर्च कि आटे हैं मैं जोय टांक है और घोड़नो फिंदी mı तो अ जाता है के इसा भी किस बाइं ृजसा को यहां चेओं यह घ्यां बनादा करें देखतर मारे थित पिस ने लाकर सब्समें गूसारि लाती है अब पर्शानी जाई है अच्छा यह गराम पंचायद रामवाड की गौव साला है जिसमें मैं अभी आया हूं सर्पाइंग भाई साब के साथ यहां इस्तिती खराब है जहां से रोट से लेके यहां तक मतलब 100 मिटर की दूरी है पूरा पानी की चल है और अंदर फिर एक बा साहर वाली पूरा की चल है और अंदर भी मालों उतनी सारी विवस्ता नहीं है को माता के लिए बहुत दिक्कत है पर साथ प्रसाथ तो इतने के रहें कि सर्पन जियल जाएगा तीन दनी के लिएक से कावन की धारा लागेगी इसमें और गवसाला की और विवस्ता बनाए य महाँदा टीन जी अभी आपने गवसाला में क्या आने की समस्या है देखें देखें किरुप्य बताए डूप अब 尋नर फेने मोन सब्सक्राइब के दो ऐसे उसे रहे हैं निसल्ण मुझेरा अब हम कोई मारदासन सब्सक्राइब बांद अदोट हम एंगतायाap खीमाइब्समाइब्स कार मुझे आए हैं जिसमें इतनी आई निमित्ता पाई गई पूरा कीचाड भरा हुआ है जानवरों को बैठने की जगह नहीं है और जहां से जानवर अंदर घुषते वहां भी पूरा कीचाड है और उनके खाने की सामाग्री भी पूरी बेकार नजर आ रही है और कैसे जानवर यहां रहे रहे हैं और हम इससे बहुत ब्याथीत हैं इसमें जन्पत यह पंचायत के सिर्फ देखरेक में इसका पूरा संचाला जन पस्योस किया जाता है जो कि हमारे दो साल के कार काल में अभीत जन पस्योस तुञार नहीं किया गया और यह सबसे वड़ा यहां भरिष्टा चार नजसरा रहा है और Kerry के बुर्शन के कानी किसान परिवस्टा परचान ह्यास या फिर सांदी दी जा रहे है कि आपको क्या जानकारिया है जानकारी यह है कि वो चोंकिदार द्वारा बटाया जा रहा है कि वो खली रखी हुई है और वो चना का भूशा है और उसमें आदा गेहूं का अब चना का भूशा है तो अभी खराब हो जाएगा तो उसको क्या ज जानवर हैं अभी उनके द्वारा बताया गया 155 जानवर और शासन कह रही है कि एक जानपर चालीस रुपय खर्च है तो उसे साफ से तो 6200 रुपय प्रति दिन का यहां खर्च आना चाहिए जी आप क्या कहना चाहते हैं खुले सब्दों में बताइए मैं तो यह कहना चाहता हुँ कि यहां पर जो प्रवारी जनपस्यों यहां आके निरिक्षान करें और इसकी पूरी वेवस्ता बनाएं और इसमें पंचायत कोई लेना देना नहीं है सर्फ हमारी देखरेख में हैं सारा जो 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 भी समु इसको चलाता है उसके माउंट में वो राशी जाती है और सब्सक्राइब करते हैं तो इसमें हो सकता है वो लोग भी मिले हूं तो यह यहां दौरदसा है गाई की और सरकार द्वारा जो दिनों देन हम पीपर के माध्यां से गवु रक्षा की बार सुन रहा है जबकि गवु रक्षा के लिए सासन इतना खर्च कर रही है और यहां गवु दौरदसा की स्थिती में गाउं के सेंकडों किसान परिशान है पूरे गाउं में लोगों की फसल चर रहा है उसमें वो बोलते हैं कि हमारे यहां जा गए नहीं है एसी स्थिती में सासन गवु साला का बेस्तार करें और जो जितने और जानबर घुम रहे हैं उनको इसके लिए पर हमको अंदोलन करना पड़ेगा कैसान आकरोसी तोंगे उनकी फसल बरबाद हो रहे हैं कितनी महंगी लागात हैं आया देन परिशान है वो पूरे खेतों में गूम रहे जानबर बाहर से लोग छोड़ के चले जाते हैं और यहां जब जमा करने आते जी कहते हमार पास जगे नहीं है वो लोग यह से छोड़ के चले जाते हैं और गाम वारा जानवर है दूसरे किसानों को नुक्सान पहुंचा रहे हैं फसल के इन बिसेन द्यूस के लिए 14 से ड्राचिश उइकी की रिपोर्ट